नमस्कार सौगत हापका एवन राजस्थान में आपके साथ महुकरपाशंकर शर्मा खबरों को इस तार से जानेंगे लिकिनुसे पहले नजर है लाइन्स पर राजध्यानिकों सीम वसुंदर राजय की सोगात्स, एसमेस और ट्रोमा सेंटर के बीर चंडर पास का क्या शिलाने आप मरिजों और परिजिनों को मिलेगी राहत्स अब होगा अस्पताल का भी काय कल्ब हनुमान बेनिवाल का निलंबन रद करने की मांग को लेकर जैपुन में विरोध प्रदर्शन प्रशासन ने नहीं दी रैली निकालने की हनुमती बेनिवाल और क्रोडिलाल मिना ने सरकार पर लगाया अंदोलन कुचलन लेकारो प्रदेश में एसीबी की कारवाई कोटा में विवाईटी का पटवारी 30,000 की रिश्वत तो वहीं चित्तोडगर में सिचाई विभा का बाबू 20,000 की रिश्वत ले थे ग्रफतार भरतपूर के सीकरी में सिर्थला गाउं में दिन दहरे लूट कॉपरेटी सचीज से बदमाशों ने हत्यारों के दमपर लूटे 1,70,000 रुपै लुटेरे बाइक और मॉबाइल भी ले भागे पुलिस ने कराई ना के बंदी ओनलाइन दवा विक्रा का चौतर रफा विरोर राजिस्थान में 50,000 से ज़्यादा मेडिकल इस्टोर रहे बंद दवा के भाव में मरीज और परीजन हुए प्रेशान एहन राजिस्थान में अब खबरे विस्तार से मुखे मंतरी वसुंदर राजे ने एसमेस हस्पिताल में टोमा सेंटर की बीच अंडरपास का श्यलानास किया है इस मौके पर यूडिएच मंतरी श्यूचंद करिपलानी चिकसा मंतरी कालीचन सराफ जब पुरसांसर रामचरन बहुरा और मेर अशोक लाहोटी मौजूद रहे 14 करोड 29 लाग की लागस से बनने वाले अंडरपास मंतरा महा में पूरा करने का लक्ष रखा गया है इसके साथ ही ऐसमेस हस्पिताल और ट्रोमा सेंटर सेंडरपास में जाने के लिए सीड़ी एंट लिफ्ट की विस्ता भी की जाएगी जिसे आमजन को परिशानी से राहत मिलेगी ऐसे में बुजरुगों को लिफ्ट की सुइधा का फायदा मिलेगा वहीं जाच कराने आने वाले मरीजों को अंडरपास बनने से फायदा मिलेगा अंडरपास में कुल 22 दुकाने बननी प्रसावित की गई है यह आपन कर देते हैं वहाँ शॉप्स का इंतिजाम कर देते हैं तो हॉस्पिटल का भी मादा होगा मने लोगों को दूर दूर जाने की जर्वधी नहीं होगी वही हॉस्पिटल की शॉप की मिलेंगे और यहां से वहां तक ले जाने के लिए पेशन्स के लिए आराम हो जाएगा तो मुझे बड़ी खुशी है कि आज 14 करोर की लागत से अच्छा हाँ उसका जो रिटर्न जाएंगे दुकानों की उपर that will go to pay off these loans also. So मेरा ये मानना है कि बहुत ही अच्छा जनता के लिए होगा 14-15 करोर का आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है और आने वाले समय के अंदर इसका फाइदा उस बिल्डिंग में भी मिलेगा इस बिल्डिंग में भी मिलेगा देखे मानिय मुख्य मंत्री जी की कई दिनों से ये इच्छा थी कि एसमेंस होस्पितिल को ट्रोमा सेंटर जो बना है उससे अंदर पास बनवा के जोड़ा जाए और आज वो सपना साकार हो रहा है या सिला नियास हुआ है 14 करोड 90 लाग रुबे की लागत से जेडिये इस अंदर पास को बनवा रहा है और अभी मेडम ने ये भी निर्देश दिया है कि मेडिकल कॉलेज और एसमेस के बीच में जेलन मार्क पर भी इसी प्रकार का अंदर विधान सबासे निलमन के विरोध में खिनुसर विधायक हनुमान बैनिवाल समर्थों को जेपूर्दला प्रशासन ने रैली की अनुमती नहीं दी है। प्रेशासन की अनुमती मिलने के बाوجود बैनिवाल के सैकर समर्थक जेपूर ने के आवास पर पहुंझ गये। समर्द्खों को समर्द्खों को समोधित करते हुए बैनिवाल ने सरकार पर निशाना साधा है बैनिवाल ने कहा कि किसान, मज़ूर, गरीब और दली तादिवास्कियों के आवाज सदर में उठाने के कारण सरकार ने निलम्मन कर दिया है अब जब सडकों पर जनता की आवाज उठाने जा रहे हैं तो यहां भी सरकार तानाशाही कर रही है जिसे बरदाश नहीं किया जाएगा बैनिवाल ने कहा कि कारीकरताओं को जगह जगह पर रोका गया उन्हें थानों में बंद कर दिया गया गाड़ियों के हवा निकाल दी गई है वहीं बैनिवाल समर्थों को राजपा विधायक डॉक्टर किरोडिलाल मीना ने भी संबोधीत किया मीना ने कहा कि ऐसी तानाशाही सरकार कभी नहीं देखी जो जनता की ही नहीं जन प्रतिनी धियों की आवाज जिल लाठी गोली के दमपर दवा रही है प्रदेशन को देखते हैं जालू पूरा इसीद हनुमान बैनिवाल का बंगला पुलिस चावनी बना रहा पुलिस ने संसार चंदर मार्क पर बेरिकेट्स लगा कर प्रदेशन कारियों को रुगा हला कि बैनिवाल और किरोडिलाल मीना ने सरकार से पुलिस कमिशनरेट तक रैली निकालने के अनुमती मांगी जिसे भी पुलिस ने इंकार कर दिया मीना ने एक सवाल के जवाब में कहा कि उनका और बैनिवाल को बीजेपी मेशामिल होने का सवाल ही नहीं उखता रेली फ्लॉप होने पर मांसमान बचाओ संगठन ने एक जून को राजिस्थान बंद को फिलहाल रद कर दिया है कर दिया दो रहे गए और तो में एक अन्वान बेनिवाल है जो अपने समर्थकों के साथ निलंबन की खिलाब में समर्थकों को लाए और बहुत की मांग करने के लिए यह बहुत हो इनके समर्थकों में इनके साथ जैपुर की सब्सक्राइब यह राज़ीत है अनुमतिक देने के बाद रद निकली चीए रद करना भी अन्याय पूर कारवाई तो इसलिए अन्याय कम रोध करने है उसके पाद प्रमेशन कैंसिल से लेकर राज़िस्तान के जमान उदे लिट है और आज़ बार की लगाई लेए लेकिन काम कभी नहीं किया पहली बार देश को ऐसा प्यम मिला है जिसने गरीबों के लिए नीतिया बना कर सीधा लाब दिया है मोदी वो नाम है जिसने देश विदेश में देश का नाम मूचा किया है जिस पर जन्ता का भरोसा है एक अन्य सवाल के जवाब में चत्रुवेदी ने राज़ी में कॉंग्रेस कारे करताओं पर जबरन हला मचाने कारूप लगाया है उन्होंने कहा क कि राज़धानी में लगाता रिवकास कारे हो रहे हैं इसके बावजूद कॉंग्रेस कारे करता उस इस्थान पर जाकर हला मचा रहे हैं यहां पर सडकों के वर्क ओर्डर हो चुके हैं चित्ड़गर जिले में भिहुस्ट़चार वरोधक ब्यूरो ने मच्छ tells से 20 र हजार के रिशवति लेते सिंचाय उभा के सहय कर्मी को रंगे हतों गरफतार किया है चौकी प्रभारी अत्रिक पुलिस अधिक शक चुरंजी लाल मिना ने बताए कि चंदेरिया निवासी मच्छी ठेकेदार अनिल खत्री ने बेवरों में परिवाद पेश किया इसमें बताया कि जिले के सिंचाय उभा गंगरार व्रत के सालेर बांध का मच्छी ठेका उसके नाम पर 4 लाक रुपे में लूटा है और उसने मच्छी पालन के लिए 10 लाक रुपे बांध पर खर्च कर दिये हैं बांध से वहां तैनास सहय कर्मिय दौलत राम माली लगातार नहर के जरीये पानी खाली कर रहा था और जब करीब आठ फिट पानी रह गया तो उसने उसे पानी चोड़ने से मना कर दिया तो बदले में उसने रुपे की मांग की परिवादी रंग लगे नोट लेकर बांध पर पहुंचा और से दिये जो उसने अपनी मोटर साइकल की जिग्गे में रख लिए इशारा मिलते ही बियोरो के दलने उससे दवोच लिया आपको पता देएं कि जिक्के से राश्य भी बरामत कर ली गई है और उसे विशेश नयाले ओदेपुर में पेश किया जाएगा एक लिखेश रिपोर्ट एसे दी चोपिचे तोड़ा माते दी कि साब मैंने सालेरा बांध में मस्रिपाल का ठेका लिगवा हुआ वहाँ पर एक करमचार ये सिचाई भुबाग का दौलत राम बाली करके वो मेरे से बांध के पानी के लेवल को बराबर रखने के लिए और नेर में पानी नहीं छोड़ने के वादे मुझे 20,000 रुप मांग रहा है इस आरोप का दिनांग 26 मई को अपने चौक की द्वारा सत्यापन कराए गया है सत्यापन में परीवादी द्वारा लिखे तरिपोर्ट में जो आरोप लगाए गये तो प्रमानिक पाए गए इसके आधार पे आज दिनांग 30 मई को परीवादी से बीस आरोप के रिश्वत पाली के तकदगड़ के सांडे राव कजबे में एक वियाहिता ने कुवे में कूद कर आत्म हत्या कर ली वियाहिता के आत्म हत्या के कारणों का खुलासा नहीं हो पाया है सांडे राव थाना के सजन सिंग और भरसिंग चोदरी घटना इस्तल पर पहुंचे और करीब तीन गंटे की कड़ी मश्रकत के बाद महिला के शव को कुए से बाहर निकाला गया महिला के शव को अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया गया है जसल मेर के फलसून में एक विहायता ने टांके में कूद कर आत्महत्या कर ली आत्महत्या के कारणों का खुलासा भी तक नहीं हो पाया है महिली फलसून थाने के पदंपूरा गाउं की घटना है विहायता के परिजनों ने मामले की सूचना पुलीस को दे दी है महिली मृतका के घर वालों ने धेज परतार्णा कारूप लगाया है पुलीस मामले की जाँच में परिवार के लोगों से पूछताच कर रही है नुगरपूर में महिला समूग के नाम पर ठगी करने के मामले को लेकर महिलाओं ने पुलिस अधिक्शक को अपनी आप बिती सुनाई महिलाओं ने बताए कि कुछ समय पूर कुछ लोगों ने महिला बचा सुयम सहता समूग के नाम पर एक समूग खोला जिसमें शहर की यादव बस्ती वे पातेला बस्ती की महिलाओं ने सदस्ता ली जिसमें उनको घर की छोटी जरूरत को लेकर काम करना सिखाय जा रहा था संस्था के सदसु ने बैंक से लोन लेने की जान करे दी और महिलाओं को ग्रामिन बैंक से लोन दिलाने के नाम पर कुरिक आगस पर हस्ताक्षिर करवा लिये और बैंक से 40,000 का लोन मिलने की कहे कर सभी महिलाओं को पैसे दे दी बाद में बैंक की ओर से सभी महिलाओं को एक लाग का नोटिस आया है भरतपूर के चिकसानक शेत्र के गाउं बच्छामदी में सड़क दुरगर्णा में गाउं नगला बरताई निवासी एक महिला के मौत हो गई है जानकर इक नुसार गाउन अगला बरताई निवासी रीना पत्नी रविंद्र अपने जेट के साथ बच्छामदी बाजार से कुछ सामान खरिदने आई थी जहां एक टेज गती से आते ट्रेक्टर चालक ने रीना को टकर मार दी जिसे महिला की मौके पर ही मौत हो गई अलवर जिले के गौविंदगर्ख शेतर के गाउन असवारी में कलियोगी मा अपनी नवजाद बालियका को मार कर फैक गई नवजाद बालिका मुखे सड़क से दूर केसर सिंग की समाधी के नजदीक मरत अवस्ता में मिली है नवजाद के सिर मुहों और पैर बर चोट के निशान मिले है भरतपुर के सीकरी नगर रोड पर सिर्थलागाउं के पास एक कॉपरेट्व सोसाइटी के सचीओ के साथ हतियारबंद बदमाशों ने लूट की वारदात को अंजाम दिया है सोसाइटी के सचीओ बदमाशों ने हतियार के दम पर 1,70,000 उप्ए लूट लिये वहीं बदमाशों ने मोबाइल और बाइक स्थाइक कई कागजातों भरा बैग भी लूट लिया, बैग में चेकबुक सहीत कई जरूरी दस्तावेश थे, वारदात की सूचना पुलिस को दी गई है, जिस पर वारदा सहीत आसपास के इलाके में नाकामन्दी कराई गई, लेक सीकर जिला मुख्याले इस सीद राधा किशनपूरा वाइपास पर एक पैंथर के निर्वानाधीन मकान के अंदर घुस जाने से इलाके में संसनी फैल गई, सुबह से ही पैंथर के इलाके में होने की खबर पर पुलिस और वन विभाक के अधिकारे मौके पर पहुँचे, पैंथर के निर्वानाधीन मकान में छिपे होने की सूचना पर जैपूर जू से ट रेंकुलाइज के जाने के बाद पैंथर को आपा शाकंबरी वन में छोड़ दिया गया है पास एक निर्माजदीन कॉंपलेक्स के अंडरगाउन पार्किंग में एक नर पैंखर जो जिसकी उमर लगबग डेड़ वर्ष थी ये बच्चा कहीं से बिच्चुड के शाकंबरी वन छेतर से इधर शहर में आ गया है जुनजनू में मंगलवार सुभह हिस्टर शुटर और पुलिस के बीच मुठवेड हुई जिसमें हिस्टर शुटर को गोली लगने से भाईल हो गया जबकि मुठवेड में एक पुलिसकर्मी भी चोटल हुआ है ये मुठवेर जिले के पचेरी थाना इलाके के गाउन देलवावास में हुई थी गाउन भालोट का हिश्टिश्टर सत्वीर मंगलवार सुभे अपने ननीहाल देवलावास आया हुआ था पचेरी पुलिस को इसकी एकिला मिलने पर हैड कॉंश्टिबल विजे कुमार वह कॉंश्टिबल रमेश कुमार सहित जापता देवलावास पहुँचा पुलिस को देख सत्वीर चटो पर चड़ गया वह करीब एक घंटे तक पुलिस को चकमा देता रहा एक चट से दूसरी चट पर चड़कर फरार होने की कोशिश की पुलिस ने उक्से चारों तरफ से घेड लिया और फारिंग के दोरान हिस्टिशिटर को गोली लग गई जिसे वह गायल हो गया पुलिस टीम ने हिस्टिशिटर को दबोच लिया है मैं हिश्टे-शिटर सत्वीर को अपने जुञणू और बाद में जयपूर रेफर कर दिया गया आपको बता दें कि हिश्टे-शिटर सत्वीर पर नकबनी लूट अपरहन के करीब 70 मामलेदार्ज है हिश्टेशिटर की तलास हरियाना पुलिस के लाओ अलो और पुलिस भी कर रही है देश भर में बीजेपी कारिकरता के इंद्रखी मोदी सरकार के तीन साल पूरे होने पर जेशन मना रहे हैं लेकिन कई स्थानों पर इन्हें आम जंता की वरोद का सामना भी करना पड़ रहा है आप अपने टीवी स्क्रीन पर खुद देख सकते हैं कैसे सांसत के खिलाफ कारिकरताओं का गुस्सा उतर रहा है यही नहीं सांसत का बीच बचाओ करने मंच पर गए विधायक और सैनिक कल्यान बोर्ड के अधेक्ष्य प्रेम सिंग खाजोर को भी खरी खोटी सुनाई गई कारेकरताओं के गुस्से को देखते हुए सांसर ने भी उन्हें देख लेने की धमकी देकर कारेकरम को छोड़ कर जाने से अपनी भलाई समझी आप भी देखें कि सरह से सांसत और विधाय को लोग अच्छे दिन बता रहे हैं मांसवड़ा शहर में पिछले दिनों हुई आगजनी पत्रा और सामप्रदाइक दंगा मामले में गरफतार लोगों की रहाई के लिए प्रदर्शन किया गया हातों में वहिन परकार के बैनर लेकर लोग कॉंटरेक्ट कलेक्टरेट पहुंचे जहां जिला प्रशासन के खिलाफ आकरोज जताया गया है मानवधिकार मंच के बैनर तले लोगों ने धरना प्रदशन कर निर्दोश लोगों को छोड़ने की मांग की महीं सियम के नाम अतरिक्ट जिला कलेक्टर को गयापन भी सौपा है पुलिस ने इस मामले में करीब दौसो लोगों की गरफतारी की गई थी सीकर्ट जिले के फतहपुर में कॉंगरेस कारी करताओं ने राहुल गांदी का पुतला जलाया किरल में यूग कांगरेस कारी करताओं ने गाय काट पर बीफ पकाने के मामले में व्रोध जताया था गौसेवा समिती की परदेशा रेष्ट दिने इस गिरी के बयान के बाद यूआउं ने कांगरेस के खिलाफ व्रोध परदेशन किया है वहीं बावड़ाई गेट पर बस स्टेंड पर यूआउं ने राहूल गांदी का पुतला जलाया वे टायर जला कर कंगरेस मुर्दाबाद के नारे लगाए यूआउं ने सुनिया गांधी और राहूल गांधी के खिलाफ जमकन नारे बाजी की इस दोरान यूआउं ने राहूल गांधी वे सुनिया गांधी द्वारा हिंदू समास से माफी मांगने की बात कहीं सीकर जिले के लक्षमनगर इलाके के सभी मेडिकल इस्टोर मंगलवार को पूरूर टाहब बंद रहे केंदर सरकार के ओनलाइन दवा बिक्री के प्रसाव का रोज जताया गया आपको बता दें कि 24 घंटे के बंद के आहवान पर लक्षमनगर के एक भी मेडिकल इस्टोर नहीं खुले केमिश्ट असोशेशन दुआरा अपनी मांग को लेकर केंदर स्वास्ते मंत्री के नाम उफखंड अधिकारी को ग्यापन सोपा गया असोशेशन के गयापन में बताया कि दवा की आउनलाइन विक्री के कारण दवाओं की क्वैलिटी के साथ यूआ नशे की और बढ़ेंगे करोली में दवा कानून संशोधन लिये जाने सहीत कई मांगों को लेकर उक्वन छेतर के सभी दवा विक्रताओं ने अपनी दुकाने बंद रखी जिसकी वजह से मरीज दवा के लिए इधर उधर भटकते रहे लेकिन उन्हें कहीं पर भी दवा नहीं मिली हुई गाउं से इलाज के लिए आए मरीज भी दिन भर दवा की दुकानों के बाहर बैठ कर दुकाने खुलने का इंतजार करते रहे दुआ विक्रताओं ने मुख अजमेर के बिजनगर में मेडिकल स्टोर संचालकों के हरताल पर रहने पर मरीजों को खासी परिशानियों का सामना करना पड़ा आपको बता दें कि देश में दवा वितरन प्रणाली के ओनलाइन इप पॉर्टल करने पर कैमिस्ट असोशेशन दुआरा देश वियापी हरताल की जा रही है ऐसे में कैमिस्ट असोशेशन ने प्रधानमंत्री के नाम तहसिलदार को ग्यापन सौप कर इसमें वापस बदलाव करने की मांग की है भरतपूर में कैमिस्ट वियापारियों ने ओनलाइन दवा विवसाई के विरोध में अपने प्रतिश्टान बंद रखते हुए विरोध जता है इस अबसर पर जिलादेक्षे जक्तिश गुपता के नेतरोत में कैमिस्ट अली बना कर पूर शेहर में चकर लगाते रहे इस अबहुतपूर बंद पर राजिस्टान कैमिस्ट असोशेशन के अधाक्षा आरवी पूरी ने बदाई दी महीं जोरान कुछ कैमिस्टों के द्वारा मरीजों के हित को देखते हुए अपने प्रतिश्टान खोले द्वालपूर में कैमिस्ट असोशेशन की और से ऑनलाइन फॉर्मेसी की वरोध में दवा की दुकाने बंद रखी गई बंद का जिले में मिला जुला असर देखनों को मिला है कैमिस्टों ने सरकार के खिलाव नारे बाजी कर केंदी स्वास्त वे परिवार कल्यान मंत्री के नाम जिला कलेक्टर को ग्या पन सोपा है केमिश्टों ने बताय कि पूरे भारत में आठ लाग केमिश्टों ने अपना विवसाय बंद कर रोज जताया है कि पूर्ण मंत्री ने अपने फर्मान जारी किया है उससे दवा विप्षाय कि इतों पर बहुत खत्रा पैदा हो गया है पूरे संपूर्ण देश के साड़े आठ लाग केमिस्ट तीस मही को सफल बना रहे हैं राइस्तान के जिसमें पचास यार केमिस्टों जादा पूर्ण फंद रख रहे हैं और इससे सरकार को बता जा रहा है कि हम लोग केमिस्ट एक ता कितनी कितना कुछ कर सकते हैं अपने हि भरतपूर जिले के हलेना क्षेत्र के विधायक भजनलाल जाटा उन्हें दोरा किया है विधायक ने वहां सभाव को संभूधित किया उन्हेंने कहा कि राजसान में कॉंग्रेस की सरकार बनेगी राज्य की प्रजा भाच्वा के शासन से परेशान हो चुकी है रोजगार रासमन्त के बस स्टेंड इस्ती चीपा नामदेव मंदिर की दुकान का किराय नहीं देने को लेकर विवाद हो गया है महिलाओं और कुछ लोगों ने बंदुकान के ताले तोड़कर दुकान का सामान बाहर फैंक दिया एसपी हर्ष रतनू सहित कांकरोली थाने की पुलिस ने मौके पर पहुंच कर लोगों को खदेडा है इसके बाद वहां मौझूद महिलाएं दुकान के बाहर धरना दे कर बैठ गई पुलिस ने हंगामा कर सभी महिलाओं को शांती भंक के आरोब में ग्रफतार कर लिया है छीपा समाज के लोगों का कहना है कि खत्री दुकान दार तो ना तो किराय दे रहा है और ना ही दुकान खाली कर रहा है राजधनी के दूदू के समीब बंधे के बाला जी में एक त्रेपनवा तीन दियोशे वार्शिक मेले का उजन किया गया जहां सुबसे ही श्रधाल्व का मंदिर में तांता लगा रहा है यहां हजरों के संख्या में श्रधाल्वा उने मेले में पहुंचकर्भा जी के दर्शन कीए के लिए जगे जगे निम्बु सिकन जी ठंडा जल की श्टोर लगाई गई इस बार गार्डन में लगी भगवान हनुमान वे शिव की विशान मूर्ती मेले में आकर्शन का केंद रही पुलिस प्रशासन की व्यस्ता सही नहीं होने की कारण लोगों को भारी परेशानी का साम लग्पनुम से लोश्नी अंजान ने गायक की प्रसूतियां दिया किर्दन डंगल में गायक कलाकारों ने पोरानिक धारमी क्योव राजनितिक परिप्रक्ष में गायन की प्रसूतियां देह Whole 動画 सढ़़ा दंगल में आसपास के गाउन के श्रता भी मौजूद रहे चूरू जिले के सुजानगर की कृष्री कृष्रिक्रिशन सेवा सदन कौशाला में करीब 200 से अधिक गाये हैं इनमें एक गाये को कामधेनू गाये का नाम दे तो अतिशुक्ति नहीं होगी क्योंकि ये गाये बिना गर्भाधान निरंतर दूद दे रही है ऐसी गाये बहुत कम देखने को मिलती है पुशू चिकिस्तार डॉक्टर इद्रीश खान ने बताया कि इस तरह की गाये हार्मोन ऐसंतुलन की वजह से दूद देती है इस गाये को कामधेनू के रूप में कहा जाये तो कोया आश्चर जनक बात नहीं होगी इसमें सारे वे गुण मौजूद हैं जो सामाने गाये में होते हैं गौशाला के प्रवक्ता मूल चन तिवाड़े ने बताया कि इस गौशाला में 213 गाये हैं जिन में से 37 गायें जन्म से अंधी हैं गौशाला के अंदर यहां पे 200 से उपर गायें जिसमें सी एक अलग हमारे यहां पे गाये जो बगेर काविंक के लगाता दूर्थ दे रही है यह एक अब्नॉर्मल कंडिशन होती है बोडी के अंदर हार्मोनल इंबैलेंस होता है जिसके वजह से इनमें यहीट में नहीं आते हैं और काविंग के कंडिशन नहीं हो पाते हैं और यह लगातार फिर भी लगातार मिल्किंग प्रॉसिस में यह रह सकती है घरतपूर में भारते स्टेट बैंक के ग्राहकों की सामाने समस्याओं के समधान के लिए शिवर लगाया गया है कला मंदिर में शिवर कायोजन उप्रभंधक राजिश पचोरी के देश्टा में किया गया जिसमें बैंक के मॉबाइल क्विक पे, नोक्यू, स्टेट बैंक, एनिवेर की वस्रत जान करी दी गई शिवर के दोरान लोगों को OTP और कई जरूरी बातों के परतीज जागरू किया गया है सवय माधूपूर के कुशाली पूरा दुरूरा पर गूटर समाज के लोगों ने श्रिधांजली सभा कायोजन किया है जिसमें आरक्षन संघर्ष समीति के करनल किरोडी सिंग बैंसला और कैप्टिन हरी परसाद भी सभा में पहुंचे करनल बैंसला ने 30 मई 2008 के अंदोलन में मारे गए दो लोगों को श्रिधांजली दी इस उसर पर करनल किरोडी लाल सिंग बैंसला ने कहा कि गुजज समाज के युवाओं को शिक्षा के शेतर में आगे बढ़ने की अपील की उन्हें कहा कि सरकार को दिये गए अल्टिमेटम से पूर्व या तो सरकार किसी निर्ने पर पहुंचती है नहीं तो मैं अपने किये हुए वादों पर डटा रहूँगा गुजज समाज के हित के लिए करनल किरोडी सिंग बैंसला जब तक लड़ते रहेंगे तब तक उनका सपना पूरा नहीं हो जाता उनका सपना ये है कि उनके समाज की बेटी एक दिन आईएज आईपीस बन कर सवाई माधूपूर जिला मुख्याले पर बैठे और गुजज समाज का प्रतिने दित्व करे इस औरां सैक्रोलोग श्रदहंजल सवाह में मौजूद रहे धौलपूर के बसेडी कजबे के गाउम भोले का पुरा और भगहेल पुरा में परशों में जानलेवा विमारी फैलने से एक सबता हमें दर्जन भर परशों की मौत हो चुकी है अचानक पशों में फैली विमारी से ग्रामीनों में दहशत है ग्रामीनों ने बताया कि पिछले सबताह से दर्जन भर से धी गाए और भैंस की मौत हो चुकी है ग्रामिनों ने कहा कि समस्या को लेकर स्थानी प्रशासन के साथ जिला प्रशासन को भी सूचित किया जा चुका है लेकिन प्रशासन दुआरा गाउं में मेडिकल टीम भीजने की विज़ने की विश्था नहीं की गई है जिसे ग्रामिनों में आक्रोश बना हुआ है धौलपूर जिले के सेपोई उपखंड के देवनारायन छातर आवास में छे देव से ग्रिश्म कालीन प्रेश्टिशन शिवर कायोजन किया जा रहा है सरकारी संस्थाओं में शिख्षा की गुर्मक्ता को सुधाने के लिए बच्चों को नईने जानकारी देने के लिए शिवरों का आवजन किया जा रहा है हम शिवर में योगा की भी जानकारी दी जा रही है भरतपूर में जिले के वानिज जे विग्यान वर्ग में 60% से अधिक अंग प्राप्त करने वाले विध्यारतियों का सम्मान किया जाएगा जह के कोले जॉरा राज़स्थान देवस्थान परणयास मंडल के अधिक शर्मा के मुखे आतिति में कारEकरम कायोजन किया गया समहरों के अधिक देवस्थान जिला विधिक सेवा पराधिकानुं के सचीव संतोश मीन आने कि समहरों में देविस्थान प्रन्यास मंडल के चेर्मेन एजडी शर्मा ने कहा कि शिक्षा हमें बहतर नागरीक बनाने के साथ ही समाज जोए देश के विकास्त में भागीदार बनाने के लिए प्रेड़ित करती है उन्होंने बताए कि राजजे एउंकेंदर सरकार ने शिक्षा के उन्यान के लिए अन्यक यूजनाय संचालित कर रखी हैं जिनका हम सभी को लाप राप्त करना होगा नारज जयनती के मौके पर विश्व समाज केंदर की और से पूरे प्रदेश में गोश्टियों का यूजन किया जा रहा है जिसका विश्वय राश्टर जागरन में प्रत्रकारिता की भूमी का रखा गया है इस एकरम में जुन-जुनु के केशव आदर्श विद्यामंदिर में विचार गोश्टि का विजन किया गया जिसमें बताया गया कि प्रत्वी पर पहले पत्रकार नारज जी थे जिन्होंने हर पीडित को नयाय दिलाने के उचित माध्यम और उचित मंच पर निश्वक्ष्टा के साथ बात रखी आज के विग में यही काम पत्रकार कर रहे हैं कारे करम के दोरान जिला मुख्यले के पत्रकारों का भी सम्मान किया गया है शेट ओपन स्कूल की सीनियर सेकंडी परिक्षा परिणाम जारी कर दिया गया है यह परिक्षा इन 30 मार्स से 25 अपरेल तक आयुजित हुई थी शिक्षा राजी मंतरी वासुदेव देवनानी ने शिक्षा संकुल में परिक्षा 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 में भाग लिया था जबकि नागूर के अलताफ हुसेन ने 80 दसमलो 2 प्रतिशत अंक हासिल कर पुरुष वर्ग में टोप किया है। इन दुनों टोपर्स को मीरा और एकलवे पुरुषकार प्रमान पत्र और 11,000 रुपे नगर देकर पुरुषकत किया जाएगा। परिक्षा में 13,000 परिक्षारती पास हुए थे जिन में 8,000 महिला परिक्षारती और 5,000 पुरुष परिक्षारती शामिल हुए। परिक्षा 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 परिक्षारती को भी मीरा और एकलवे पुरुषकार से समानित किया जाएगा। जिसके तहएत उन्हें प्रमान पत्र और 31 सो रुपे नगर दिये जाएंगे भरतपूर में जिलास्तरिया ओध्योगिक सलाकार समिती की बैठक कलेक्टरेट सभागार में आउजित की गई बैठक में विभिन ओध्योगिक शेत्रों की समस्ताओं पर चर्चा की गई जिसमें से ड़क त्याधिक छतिग्रस्त होने की शकायत पूर की बैठक में भी की गई थी लेकिन अभी तक सुनवाई नहीं होने पर अत्रिक्त जिलाकलेक्टर ने सारुजन की निर्वान विभाग के अधिशाषी अभ्यंता को शिग्रिठी करने के निर्देश दिये हैं तथा माल गोदाम रोड से कृष्यू पजमंडी गेर तक की रोड की मरमत करने के भी निर्देश दिये हैं नूंगरपूर जिलाकेमिस असोशेशन ने भारदेश में दवाओं की ओनलाइन बिक्री वर सेंट्रल इपोर्टर पर दवाओं की बिक्री का वरोड किया है असोशेशन के पदाधी कारीज जिलाकेमिस पहुंचकर जम कर नारेवाजी करते हुए रोड प्रोडेशन क्या है और स्वास मंत्री के नाम जिलाकेमिस अपकर कारवाई की मांग की है चुरू जिला मुख्याले पर भी अब नेकी की दिवार जरूत बंदों की मदद करेगी जिला कलेक clair ललिदगुपताम ने नेकी की दिवार का शुभरम किया है Aussессर पर जिला कलेक्टर ललिदगुपता एजडियम राजपल सिंग और एजडियम राकेश वर्मा ने अपने घर से कपड़े लाकर नेकी की दिवार पटाँगे जिला प्रशासन दुआरा शुरू की गई नेकी की दिवार से जरूरत बंदों को ना केवल कपड़े मिल सकेंगे अभी तू अन्य जरूरत का समान भी मिल पाएगा जिला कलेक्टर लेलिद गुपता ने लोगों से अपील की कि लोगों के घरों पर पुराने कपड़े काफी संख्या में रखे होते हैं जबकि जरूरत बंद लोग कपड़ों के भाव में जैसे तैसे अपने शरीर को ढखपाते हैं नेकी की दिवार से गरीब लोगों की आवशक तैबूरी होगी इस नेक कारे में सभी को आगे आना चाहिए महीं कलेक्टर ने कहा कि स्थान की सूइधा को देखते हुए शहर में किसी अन्य स्थान पर भी नेकी की दिवार शुरू की जाएगे फिलहाल खबरों में इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रही है वन टिवी नमस्कार